राश्टी अल्प संक्यक पिछला वर्ग द्वारा सुंबार को कलेक्टोरेंट में ग्यापन सोपा गया और महेंगाय का विरोत किया गया जिसा उसर पर पदादिकारियों ने कहा कि महेंगाय कम की जाए नहीं तो जनान दोलन किया जाएगा राश्टी पिछला वर्ग संक्यक के पदादिकारी और कारिकरता सुंबार को कलेक्टे करेले पहुचे और बढ़ती महेंगाई पर अंकुष लगाने की मांग को लेकरता है सिदाल अजय इंगे को राश्टपती के नाम ग्यापन सोपा क्यापन में बताया गया कि पहले से ही विश्वापी कोरोना मामारी के चलते श्रामिक और मद्धिवर्ग के लोग बेरोजगार हो गए वहीं पेट्रोल लिजल और खाने की तेल रसोई के बाव बढ़ जाने से गरिप मद्धिवर्ग परिवार के आर्थी किस्तती बिगड़ गई है मद्धूर वर्ग के लोग बेंगरीन, समूलोन, बिजली का बिल बढ़ने में समर्ते हैं एसे में राष्टपती भारत सरकार को निर्देशित करे कि सभी मद्धिवर्ग, मद्धूर और कर्मचारियों का बेंगरीन और समूलोन की किस्ते तीन महात तक की माफ की जाए बोजन पर भी मेंगाई का प्रवाव पल गया है एसे में रसुई गेस के दाम लगबक 890 की होने की वज़े से लोगों को बोजन बनाना महेंगा हो गया है पेट्रोल लिजल के बाव बनने से बाजार के सभी खाज्य सामगरी गर्योली सामगरी महेंगी हो गई है परिवार का पालर पोशन करना बहुत ही कटिन हो गया है इसलिए पेट्रोल लिजल खाने का तेल सभी तरह की बढ़ती महेंगाई पर अंकुष लगाया जाए और विद्यार्थों के विद्याले का शुलक भी माप किया जाए ग्यापन सोब्ते समय राष्टी अल्प संक्य पिछडा वर्ग संगटन के कई पदादिकारी और कारीकरता मोजूद रहे आज पेट्रोल के दाम देखो सो से पार हो गए है डिजल के देखो तो पार हो गए हैं सो के और रसोी का गेस आज सो अबीघ का तेल मिठा तेल इतना सोर 200 रुपए किलो आज उपर सर्सो का तेल हो गया तो खाने वाला हैसे क्या करेगा ग्रहनियों के लिए धर चलाना मुश्किल हो गया, बच्चों का पालन पोश्चन करना मुश्किल हो गया बाहरी बोज है, रसोई गेस के दाम बढ़े हैं, वो भी एक बहुत आम आदमी पर काफी एक दबाव बना हुआ अभी, तो सभी से एक ही विंती की गई है कि इसको कम किया जाए, बिजली के बिल जो भी बहुत ज्यादा आ रहे हैं, तो उन उसको, मतब बिजली के बिलों को भ